Hello guys, welcome to my channel. मेरा नाम नीलम मिश्रा है और ये मेरा चैनल है commerce learning, जिसमें मैं commerce से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं उन पे वीडियोस बना रही हूँ। मैंने कुछ ऑलरेडी वीडियोस बनाए हुए हैं, आप लोग उन्हें जाके चेकआउट करिए। अगर अच्छे लगते हैं तो लाइक करिए वीडियो को, चैनल को subscribe करिए और वीडियो को शेयर करिएगा। ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है capital budgeting. मैं शुरू करने से पहले पहले ही बता देती हूँ, अगर थोड़ी सी क्वालिटी कम हो तो आप क्वालिटी को बढ़ा लीजिएगा, और अगर मेरी स्पीड अगर कम लगती है तो आप स्पीड भी बढ़ा लीजिएगा। ठीक है, तो अब शुरू करते हैं। capital budgeting होता क्या है। हम कोई भी बिजनेस अगर स्टार्ट करते हैं तो उसमें दो चीज़ें होती हैं। पहली होती है फाइनेंसिंग। फाइनेंसिंग मीन्स पैसा हमें कहाँ से लाना है, कहाँ से कलेक्ट करना है, और दूसरा होता है कि उस पैसे को हम कहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे, उस फंड को हम कहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे। So the investment of fund is called capital budgeting. In other words we can say that capital budgeting means planning for capital asset. ठीक है, मतलब जो भी हम बिजनेस में, जैसे बिजनेस स्टार्ट करने से पहले जितना भी हम एसेट लाते हैं, जैसे फिक्स्ड एसेट लाते हैं, वो हमारी capital budgeting होती है। ठीक है, जो पैसा हम लगाते हैं, जो लॉन्ग टर्म के लिए रहती है, वो हमारी कैपिटल रहती है। बजटिंग का मतलब सब भी जानते हैं कि बजट तैयार करना, जैसे कोई अब normal day to day life में हम लोग एक बजट तैयार करते हैं ना कि हमारा इतना बजट है, वैसे ही जब बिजनेस में क्या होता है कि हम कैपिटल का एक बजट तैयार करते हैं कि हमें कितनी कैपिटल अपने बिजनेस में लगानी है, कहाँ कहाँ पे लगानी है, कितनी ज़रूरत है, है ना, उसको कैसे हैंडल करेंगे, वही होता है capital budgeting. तो इस डेफिनेशन में, इस मीनिंग में अगर देखा जाए, capital budgeting is the process of making investment decision in fixed asset और कैपिटल एक्सपेंडिचर। वही मैंने पहले ही बताया कि वो प्रोसेस जहाँ पे हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, कहाँ पे, फिक्स्ड एसेट में, वो कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाता है और उसी प्रोसेस को हम capital budgeting कहते हैं। तो मतलब कि कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए जो हम प्लानिंग करते हैं, कैपिटल का एक्विजिशन करते हैं, डिसीजन लेते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो होता है हमारा capital budgeting. अब हम देखेंगे कि कैपिटल एक्सपेंडिचर के क्या-क्या एग्जाम्पल हैं जो कि हम capital budgeting में करते हैं, कहाँ कहाँ पे हम खर्चे करते हैं। पहला हो गया जैसे cost of acquisition of permanent asset as land, building, plant, machinery, goodwill etcetera. Means जो हम बड़े-बड़े खर्चे करते हैं जो परमानेंट हो गए, जैसे ज़मीन खरीद ली, बिल्डिंग लगा दी, प्लांट हो गया, मशीनरी हो गई, ठीक है, ये ये तो हमारे सीधे सीधे कैपिटल एक्सपेंडिचर होते हैं। Second point is cost of addition, expansion, improvement और alteration in fixed asset. Fixed asset जैसे हमने कोई हमारे पास ऑलरेडी है, अगर हम उसमें और एडिशन कर रहे हैं, उसे और एक्सपेंशन उसका कर रहे हैं, या फिर उसी में इम्प्रूवमेंट का काम करा रहे हैं, रिपेयर मरम्मत करा रहे हैं या अल्टरेशन कर रहे हैं, these are also comes in the category of capital expenditure. Third one is cost of replacement of permanent asset. Means कि अगर हमारे पास परमानेंट एसेट है, उसे अब हमें रिप्लेस करना है। रिप्लेस करना मीन्स या तो हम नई खरीद रहे हैं या तो हम उसकी जगह सेकेंड हैंड ला रहे हैं, वो होता है रिप्लेसमेंट। तो वो भी हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर में आएगा। फिर सबसे ज़रूरी, सबसे अच्छा कह सकते हैं एक्सपेंडिचर है रिसर्च और डेवलपमेंट प्रोजेक्ट कॉस्ट। जो हम रिसर्च करते हैं वो भी हमारा एक कैपिटल एक्सपेंडिचर ही होता है, इसमें भी बहुत पैसा खर्चा होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर जो कि हम capital budgeting में करते हैं, ठीक। अब हम देखेंगे नेचर ऑफ capital budgeting की capital budgeting का नेचर क्या है। फर्स्ट इज, पहला तो हम देखें कि रिस्क और अनसर्टेनिटी रहती है। दूसरा क्या है, लॉन्ग रन के लिए रहता है। जो भी हम मतलब capital budgeting करते हैं वो हमारी लॉन्ग रन के लिए रहती है, शॉर्ट रन के लिए नहीं रहता है। तीसरा, रिस्क जो भी रहता है ना, they affect the risk of the firm. Capital budgeting जो हमारी सीधे सीधे अफेक्ट करती है हमारे फर्म के रिस्क को, और large amount of fund involve रहता है इसमें। हम capital budgeting जब करते हैं, कैपिटल का जो इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसमें large amount of fund involve रहते हैं, छोटे मोटे फंड हम नहीं लगाते हैं। फिर they are among the most difficult decision to make. ये बहुत ही डिफ़िकल्ट डिसीजन होते हैं जो कि लिए जाते हैं, इतने इजी नहीं रहते हैं। इनके लिए एक्सपर्ट बिठाए जाते हैं जो कि कैपिटल का बजट तैयार करते हैं, जो कि उसे एग्जीक्यूट करते हैं, अलग-अलग टीम रहती हैं। Then the future benefit are expected to be realise over a series of year. Means कि हम जो भी हमें बेनिफिट मिलने वाला है, हम ये मान के चलते हैं कि हमें आगे आने वाले सालों में वो मिलेगा। Then the fund are invested in non flexible and long term activities. यानी कि जो भी हम फंड इन्वेस्ट करते हैं उसे हम ये मान के चलते हैं कि वो नॉन फ्लेक्सिबल है, उसे हम चेंज नहीं कर सकते हैं और लॉन्ग टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म की एक्टिविटीज़ के लिए वो फंड इन्वेस्ट किए गए हैं, ऐसा मान के हम चलते हैं। फिर है any decision that require the use of resources is a capital budgeting decision. यानी कि वो सारे डिसीजन जिसमें ये देखा जाता है कि रिसोर्सेज का यूज़ कैसे किया जाएगा, वो डिसीजन भी capital budgeting के ही अंदर आते हैं। Then next point is mostly capital budgeting decision are irreversible decisions that cannot be revert back. Means capital budgeting को के जो भी डिसीजन होते हैं वो इरिवर्सिबल रहते हैं, हम उन्हें रिवर्स नहीं कर सकते हैं, चेंज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसमें बहुत सारा फंड इन्वॉल्व रहता है और क्योंकि फ्यूचर के लिए रहता है, शॉर्ट टर्म के लिए नहीं रहता, लॉन्ग टर्म के लिए रहता है। हम लॉन्ग रन के हिसाब से कैपिटल का बजट तैयार करते हैं, प्लानिंग करते हैं, है ना, तो इसलिए ये सारे डिसीजन इरिवर्सिबल होते हैं। फिर देखते हैं कि capital budgeting में कितने तरीके के डिसीजंस लिए जाते हैं। First is accept reject decision, second is mutually exclusive project decision, third is capital rationing decision. तो हम पहला पढ़ेंगे एक्सेप्ट रिजेक्ट डिसीजन। इसमें देख लेते हैं क्या लिखा है। When the investment project do not compete with each other, accept reject decision are taken. Means कि जब हम ऐसा प्रोजेक्ट उठाते हैं, ऐसे मान लो दो प्रोजेक्ट हैं जो कि एक दूसरे से compete नहीं करते हैं, ऐसे डिसीजन में हम कंपेयर करेंगे, ठीक है, ऐसे कम, ऐसे में हम कंपेयर करेंगे जिसकी कॉस्ट हमें कम लगेगी और जो ज़्यादा रिटर्न देंगे उसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे, और जो दूसरे में जिसमें ज़्यादा कॉस्ट भी लग रही है और कम रिटर्न दे रहा है तो उसे हम रिजेक्ट कर देंगे। यही होता है हमारे एक्सेप्ट और रिजेक्ट डिसीजन में, जिसमें कि एक प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लिया जाता है और दूसरे को हम रिजेक्ट कर देते हैं। सेकेंड जो डिसीजन है वो है mutually exclusive project decision. इसमें ये बोला गया है when two proposals compete with each other, one proposal is accepted at the cost of other. Means कि इसमें दो प्रपोजल है, मान लो इसमें एक को जब हम सेलेक्ट करेंगे तो दूसरा अपने आप ही मतलब उसमें रिजेक्ट हो जाएगा। वो कैसे होगा ये देखो कि जैसे मान लो हमने, हमें एक मशीनरी खरीदनी है, ठीक है, हमें एक मशीनरी रिप्लेस करनी है मान लो, तो या तो हम उसे रिप्लेस करेंगे या तो हम नई मशीनरी लाके, या फिर हम एक यूज्ड मशीनरी ले आएँ, या फिर हम हायर परचेज सिस्टम के जैसे एक मशीनरी हायर कर लें, ठीक है। तो तीन ऑप्शन हो गए हमारे पास, या तो हम नई मशीनरी लेके आएँ, या तो यूज्ड मशीनरी ले लें, या तो हायर कर लें कोई पुरानी मशीनरी, ठीक। तो जब हम एक, एक डिसीज़न ले लेंगे, मान लो हमने डिसाइड किया कि हम एक यूज्ड मशीनरी ले लेंगे, तो अपने आप ये जो बाकी के दो ऑप्शन है वो अपने आप हट जाएंगे। इसलिए इसमें बोला है कि एक प्रपोजल जो एक्सेप्ट होगा तो वो दूसरे की कॉस्ट पे ही होगा, ठीक है। इसमें यही बोला गया है कि decision are said to be mutually exclusive if two or more alternative proposal are such that the acceptance of one proposal will exclude the acceptance of other alternative proposal. यानी एक का एक्सेप्टेंस दूसरे के एक्सेप्टेंस को एक्सक्लूड कर देगा, हटा देगा। जब हम एक को एक्सेप्ट कर लेंगे तो दूसरा वाला अपने आप ही हट जाएगा ऑप्शन। तो ये था mutually exclusive project decision. Third one is capital rationing decision. इसमें ये बोला गया है कि when the firm has several profitable investment proposal but due to limited firm, uh, due to limited funds the firm has to ration them. Means कि हमारे पास लिमिटेड फंड है, लेकिन हम प्रपोजल को तभी वैसे ही एक्सेप्ट करेंगे जितने की हमें ज़रूरत होगी, ठीक है, जितना हमारा बजट कह रहा होगा। वो होता है कैपिटल राशनिंग डिसीजन, जिसमें कि एक लिमिट बता दी जाती है कि आप इतनी चीज़ों को एक्सेप्ट कर सकते हो। तो हम उन्हीं चीज़ों को एक्सेप्ट करेंगे जिसमें जो प्रॉफिटेबिलिटी का जो मतलब वो हो कि ज़्यादा प्रॉफिट हो, ग्रेटेस्ट प्रॉफिटेबिलिटी अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा हों, और उन्हीं के हिसाब से हम प्रपोजल्स को एक्सेप्ट करते जाएंगे जितनी की हमें लिमिट हमने बना के रखी होगी, ठीक। तो ये थे तीन डिसीजंस। तो आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि टेक्निक्स क्या-क्या हैं capital budgeting की, ठीक। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें वीडियो को और चैनल को subscribe करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you, have a nice day, bye bye.